Hey, hi guys, welcome to YouTube and welcome to C++ Tutorials for Beginners, okay? तो आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम यूजर से इंपुट ले सकते हैं, okay? किस तरह से यूजर से इंपुट ली जाती है C++ में, वो चीज हम सेखेंगे, okay? तो इंपुट लेने के लिए यूज किया जाता है C-In keyword हमारे पास, okay? C-In keyword का यूज किया जाता है यूजर से इंपुट लेने के लिए, okay? और इंपुट को डिस्प्ले करवाने के लिए यूज किया जाता है C-Out keyword, okay? see out के बारे में मैंने वीडियो बना दी है अगर आप लोगो ने वो वीडियो नहीं देखिया तो मैं आपको suggest करूँगा कि पहले आपको उस वीडियो को देख रहे जए description में आपको playlist की link मिल जाएगी और playlist के अंदर आपको सारी की सारी videos अबलेबल है तो आज के इस वीडियो के अंदर हम सिखेंगे किस तरह से user से हम input लेंगे user खुद input डालेगा हमारे program के अंदर और उस input को जो भी input user basically type करेगा वो input हमें display करवानी है यह जीज आज का हमारा task है तो file में जाएंगे new file create करेंगे source file and यहाँ पर क्या करना है basic structure create करना है C++ के program का तो सबसे पहले head of files लिखती है iOS stream उसके बाद क्या लिखता है using namespace standard library std main function contain करता है क्या हमारा सारे के सारा program और इसको return जीरो गर दिया ताकि हमें पाता लग जाए कि हमारा जो program है 100% successfully run हो चुक है तो हम चाहते हैं user से input लेना तो for example suppose कीजिए हम user से लेना चाहते है उसका नाम तो हम क्या कर सकते हैं इसके लिए string data type यहाँ पर create कर लिया और इसका नाम दे दिया हमने name name दे दिया और create कर लिया variables के बारे में और data types के बारे में हम future में जानेंगे फिलाल suppose कर लिजे हमने एक string नाम का sorry string data type ले लिया और name variable create कर लिया और name के अंदर क्या store कर वाएंगे हम वो value जो की कौन type कर रहा है user type कर रहा है तो यहाँ पर हम लिखेंगे cout cout की मतलब से हम display कर वाएंगे user को बताएंगे कि enter your name user इस line को पढ़ेगा और उसको बतला जाएगा कि उसको अपना नाम यहाँ पर क्या करना है डालना है ओके तो यह चीज user कर लेगा next is हम चाहते हैं कि अब user से हम लोग input ले तो यह चीज की जाती है c in operator की मतलब से c in operator की मतलब से तो हम लिखेंगे c फिल लिखेंगे in c in और अब c in और sorry c out में आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर stream insertion operator लगाया था अब यहाँ पर c in के case में extension operator का यूज रता है यानि कि greater than का sign दो बार ultra यानि कि c out का ultra operator लगेगा और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे जिस भी variable के अंदर आपको value को store कराना है उसका नाम तो हम user का name लिख रहे हैं string string में store कराना है name variable के अंदर store कराना है basically और name के अंदर ही value चाहिए हमें तो हम यहाँ पर लिखेंगे c in name और यह चीज हो गई बन्य प्रोग्राम हमारा and इसको execute and compile करते है and save करते है blah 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 dot cpp save और यह automatically run होना चाहिए और हो गया और यहाँ पर हमें option आई enter your name तो यहाँ पर हम अपना नाम डालेंगे और output में कुछ नहीं आया output में क्यों नहीं आया because output भी तो show करवानी है और output किसकी मदल से show होती है cout की मदल से यानि कि एक और आर किसका use करने बढ़ेगा हमें cout का एक चीज मैं यहाँ पर कर दूँ मैं जाता हूँ कि नई line से हम अपना नाम डिखें तो यहाँ cout पर मैं end line कर दूँँगा end line operator और अब हम हमारे name को display करवाना जाते हैं जो भी हमने इसके इंदर type करेंगे जो भी type करेंगे हम उस चीज को हम display करवाना जाते हैं तो हम cout की मदल से display करवाना जाते हैं cout फिर क्या लगेगा last thing का sign दो बार यानि की stream insertion operator उसके बाद यहां पर हम string create करते हैं welcome welcome उसके बाद यूजर का जो भी नाम है वो print करवाना है हमको तो variable और string को separate करना पड़ेगा तो separate करने के लिए के लिए करेंगे फिर से stream insertion operator का use दो बार और उसके बाद क्या लिखेंगे name name इसलिए लिखा क्योंकि जो भी value इस name के अंदर store है वो हमें यहां पर print करवानी है display करवानी है और अब इसको execute करते है execute compile and run तो यहां पर आगया हमारे पास enter your name अपना नाम डालो तो मैंने डाल दिया जैसे कि अंकिता and enter और यह देखी output में आगया welcome अंकिता welcome अंकिता क्यों आया क्योंकि अंकिता को हमने store करवा दिया कहां पर name variable के अंदर तो इसलिए हमारे पास output आई welcome अंकिता तो यह था way scene को use करने का और आप चाहें तो multiple scene create कर सकते हो आपकी मर्ज़िए और आप चाहें तो एक ही line के अंदर multiple scene create कर सकते हो किस तरह से वह मैं आपको बताता हूँ suppose किजिए एक और string create कर रहे है last name की last name के अंदर भी value चाहिए हमें हम क्या कर सकते हैं scene के अंदर जाएंगे और यहाँ पर फिर से क्या लगाएंगे हमारा extraction का sign इसके बाद यहाँ पर हम लिखते हैंगे last name और यहाँ पर क्या करेंगे c out के अंदर फिर से stream insertion का sign लगाया ताकि हमारे दोनों variable separate हो जाएंगे और यहाँ पर लिखते हैंगे last name और दोने के बीच मैं space चाहता हूँ तो यहाँ पर spacing भी create कर लेते हैं तो output आएगी क्या हमारे पास welcome जो भी नाम हम डालेंगे वो आएगा और इसके बाद जो भी उसका last name होगा वो हमारे पास output आएगा execute compiler run तो इस बार हमें दो time क्या करना पड़ेगा input डालने पड़ेगी enter your name अंकिता enter और आगे उसका surname जो भी था surname डालती है मैं ठागूर enter और welcome अंकिता ठागूर और यह चीज आ गई है हमारे पास बहुत easily आप जाहें तो separately scene को create कर सकते हैं फ़र एक्जमपल इस तरह से मैं see out वाली line को copy करता हूँ और यहाँ पे paste करता हूँ और यहाँ पे यहाँ पे लिखता हूँ इस वाले में enter your first name और scene को भी हमें नीचे करना पड़ेगा इस बार organized way में सब कुछ होगा और यहाँ पे organized way में होना जाए सब कुछ और इसको भी नई line से start करना है और इस line को copy कर लो sorry copy and paste and अब यहाँ पे name की जगह क्या आएगा last name variable last name variable तो अब program work किस तरह से करेगा basically हमारा तो सबसे पहले हमने दो strings बना ली एक का नाम दे दिया name और एक का दे दिया last name तो सबसे पहले हमारे पास run होगी यह वाले line यह बोलेगा anterior first name अपना पहला नाम डालो तो scene की मदद से हम क्या कर देंगे हमारा पहला नाम डाल देंगे name डाल देंगे अपना उसके बाद अगली line execute होगी जैसे हम अपना नाम डालेंगे और यह बोलेगी anterior last name अपना last name भी डालो तो इसके बाद scene हम से क्या ले लेगा output sorry हमारी input लेगा scene last name की input ले लेगा उसके बाद हम क्या करेंगे हमारे name और last name को दोनों को display करवाएंगे किस की थूप cout की थूप cout हमने यहाँ पर लगाया welcome string ले ली welcome उसके बाद separate किया variable और string को तो यहाँ पर आजाएगा welcome जो भी नाम हम डालेंगे for example अंकिता उसके बाद space आजाएगा और फिर क्या आजाएगा last name जो भी हम डालेंगे ठागर रोके execute compile and run और यहाँ पर error आगे और sorry यहाँ पर end l लगा दिया था मैंने इसमें और end l का use नहीं होता ओके see in के case में okay sorry तो यह जो है automatically क्या होता है यह automatically new line से आता है new line से क्यों होता है because जब हम name लिखते हैं उसके बाद हम enter press करते हैं तो इसलिए यह automatically new line में आता है execute compile and run okay यहाँ पीस ने बुला enter your first name अंकिता अब इसने बुला enter your last name थाबकुर and welcome अंकिता थाबुर इस तरह से जो है see in काम गटता है और see out okay so thank you so much for watching this video I hope आपको समझा गए हो कि see in की में किस तरह से input लेते है user से okay बस see in keyword लिखना है आपको उसके बाद आपको यह greater than का sign दो बार लगाना है okay और 2 से जादा बार नहीं लगाना है okay 2 से जादा बार लगाओगे तो error आजएगा या 2 से कम लगाओगे तो भी error आजएगा सिर्फ दो बार ही चाहिए आपको यह उसके बाद जिस भी variable के अंदर आपको value लेनी है उसका आप यहां पर name लिखोगे ओके जो भी variable का name है पिसे के लिए तो इस तरह से ही चीज काम करते हैं thank you so much for watching this video please like, share and subscribe bye take care I hope आपको समझाया हो और यह video मैंने बना दी फिर से 9 minute की बहुत बढ़ी तो thank you so much bye take care कोई question ने तो comment section में पूल सकते हो कर दो